आज हमारे ज्योतिषाचार्य आचार्य आनंद देव जी आपको बताएँगे कि आज आपका दिन कैसा रहने वाला है।
आज 30 जून 2023 विक्रमी संवत 2080 आषाढ़ शुक्ल पक्ष की द्वादशी को आचार्य आनंद देव का सादर प्रणाम। आज चंद्रमा तुला राशि में है और विशाखा नक्षत्र में है। राहु काल आज सुबह दस बजकर के चालीस मिनट से बारह बजकर के चौबीस मिनट तक रहेगा। उस समय आप कोई भी शुभ कार्य ना करें। चलिए शुरू करते हैं आज का राशिफल। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा? मेष राशि वालों के लिए आज नए अवसर मिलेंगे। उनकी प्रतिभा को जानने के लिए उनको खुद उनके परिवार में सम्मान मिलेगा। उनकी पत्नी उनके साथ मिलकर के कोई नया कार्य शुरू कर सकती है। अगर आप दोनों मिलकर के कोई नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो आज का दिन बड़ा अच्छा है आपके लिए, आप वो काम कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप अपने मित्रों के साथ कहीं पर घूमने का प्लान कर रहे हैं तो आज अवश्य जा सकते हैं। चलिए उसके बाद बात करते हैं हम वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लोगों के लिए आज अगर कोई ऐसी चीज़ है जहां पर आपने कोई पुराना केस था जो चल रहा था और वो निपटाने की आज बात है, तो आपसे अनुरोध है कि आप उसको आज निपटा दीजिए, अन्यथा वो काफ़ी लंबा खींच सकता है। आपको चाहिए कि आप उसके साथ कड़ाई के साथ परंतु समझौते के साथ भी बात करें। उसके बाद हम बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज समस्या आ सकती है अगर वो अपने मित्रों के साथ ज़्यादा बाहर समय व्यतीत करते हैं और अपने परिवार के साथ समय नहीं बिताते हैं, अपने बच्चों के साथ समय नहीं बिताते हैं, तो उनके बच्चे उनसे शिकायत कर सकते हैं। और हो सकता है कि आज उन्हें अपने किसी नई स्किल को सीखने में काफ़ी मेहनत करनी पड़े, परंतु इससे घबराना नहीं है, आप नई स्किल को सीख पाएंगे। धीरे धीरे एक एक करके स्टेप लेकर के उस स्किल को सीखिएगा। उसके बाद हम बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वाले जातकों के लिए आज बहुत पॉसिबल है कि उनके घर में कोई रेनोवेशन हो जाए, उनके पास कोई घर में नई चीज़ आ जाए, हो सकता है उनके घर में कोई नया पशु भी आज आ जाए या कोई पेट उनके घर में आ जाए। आप स्वागत कीजिए ऐसी चीज़ों का, परंतु किसी एक चीज़ को लेकर के अपनी धारणा ना बनाएं। अगर आप कोई रेनोवेशन करना चाहते हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप परिवार के सभी लोगों के साथ मिलजुल कर वो निर्णय लें, अकेले वो निर्णय ना लें। उसके बाद हम बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत उत्तम रहने वाला है। उनके पिता की ख्याति बढ़ेगी, साथ ही उनके पिता भी उनके खुद के व्यवसाय में उनका सहयोग देंगे और किसी मंत्री या किसी बड़े राज अधिकारी के साथ आज आपकी मुलाकात हो सकती है। हो सकती है गवर्नमेंट से रिलेटेड आपका कोई कार्य अगर रुका हो तो वो आज आपका पूरा हो सकता है। उसके बाद हम बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि के जातक के लिए आज सबसे अच्छी बात ये रहेगी कि उनको कहीं से अचानक कोई फ़ायदा मिल सकता है। हो सकता है कहीं पर उनको कोई एकाएक कोई ऐसा व्यक्ति उनको, उनके पास आ जाए जो उनकी सहायता कर सकता है। इसी तरीके से उनके ससुराल पक्ष से भी उनको सहयोग मिल सकता है। परंतु उनको अपने आज खान पान के ऊपर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। हो सके तो मोटापे वाली चीज़ों को त्याग दीजिए। उसके बाद हम बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि वाले लोगों के लिए आज जो है अब स्वयं मंथन का दिन है। उनको ये देखना पड़ेगा कि उनकी कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे कि लोग उनको गलत समझ रहे हैं। वो सबके लिए अच्छा करते हैं परंतु फिर भी लोग उनको अच्छा नहीं समझ पाते। तो ऐसी कौन सी वजह है, ऐसा उनका कौन सा किया हुआ कार्य है जिसको लोग समझ समझ नहीं पाते हैं। तो आज उनके लिए आत्म मंथन का दिन है और आज दिन बीतते बीतते काफ़ी हद तक वो जान भी पाएंगे कि ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसकी वजह से लोग उनको गलत समझ जाते हैं। कुल मिलाकर के आज उनके व्यक्तित्व को सुधारने का दिन है और वो सुधार भी पाएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज थोड़ा सा स्वास्थ्य नाजुक रह सकता है। हो सकता है उन्हें अस्पताल में भी जा कर के कुछ अपने टेस्ट करवाने पड़े, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। परंतु अगर आप कोई विदेशी मुद्रा में कार्य करते हैं तो आज आपको उसमें सफलता मिल सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं धनु लगन के लोगों की। धनु लगन के या धनु राशि के जातकों के लिए आज <coughs> अपने व्यवसाय में और अपने करियर में बड़ी सफलता हाथ लग सकती है और हो सकता है कि वो जिस कार्य को महीनों से नहीं कर पाए थे आज उनको वो कार्य करने का मौका मिले। अपनी प्रतिभा का पूरा सम्मान करते हुए पूरे तन मन धन से उस कार्य को कीजिएगा, आपको सफलता जरूर मिलेगी। उसके बाद हम बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लोगों के लिए आ, बहुत ही एक ऐसा माहौल आज बनेगा जहां पर वो एक तरह से कह सकें तो राजनयिक लोगों से ही मुलाकात आज उनकी होगी। आज उनको कोई पद भी ऐसा दिया जा सकता है जहां पर गवर्नमेंट में अगर कोई प्रमोशन होनी है या कोई महत्वपूर्ण पद दिया जाना है, किसी मंत्री पद की भी आपको पेशकश हो सकती है अगर आप राजनीति में हैं तो। आप इसकी गौरव को बनाए रखें, इसकी गरिमा को बनाए रखें और कहीं से पर भी कोई आचार संहिता को तोड़ने का काम आज ना करें। आ, उसके बाद हम बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज मिला जुला दिन रहेगा। अगर वो धार्मिक कार्य के लिए जाना चाहते हैं तो धार्मिक कार्य में उनको बड़ी ही सफलता मिलेगी। धार्मिक कार्य में उनको किसी गुरु के साथ दीक्षा लेने का आज मौका मिलेगा और वो गुरु के चरण कमलों पर, उनके पद चिन्हों पर चल करके अपने आप को सौभाग्यशाली महसूस करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि के जातकों के लिए आज मिला जुला असर रहने वाला है। मीन राशि वाले लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं अपने ऐसे मित्रों से आज मिलेंगे जो जिनके पैसे को ये कहीं इन्वेस्ट करेंगे। अपना खुद का पैसा ना इन्वेस्ट करके ये अपने मित्रों का, अपने परिवार वालों का, अपने ससुराल का पैसा जो है कहीं पर इन्वेस्ट करेंगे और उससे फ़ायदा भी उठाएंगे। साथ ही आज उनको कोई ज्योतिष विज्ञान या कोई ऐसी गूढ़ रहस्य वाली रहस्यमयी तरीके की कोई खोज भी जो है वो उनको हो सकती है, वो उस तरह की किताबें पढ़ सकते हैं, तो उनको नया ज्ञान भी आज सीखने को मिलेगा। बस उनको जो ख्याल रखना है वो ये कि आज अपने दाम्पत्य जीवन में किसी भी तरीके से अपने पत्नी, पति और पत्नी को लेकर के कोई विवाद में ना पड़े, अन्यथा आज आपका दिन जो है बर्बाद हो सकता है। इसी के साथ आज का ये राशिफल यहीं समाप्त करते हुए आचार्य आनंद देव को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।